Lenovo ThinkBook 15 इस लैपटॉप की जितनी तारीफ़ करें उतनी ही कम है, क्योंकि जिस प्राइस पॉइंट पर ये लैपटॉप मिलता है इसमें आपको भर भर के फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आपका बजट सिक्सटी थाउजेंड तक है और आपको एक बेस्ट प्रीमियम लैपटॉप बाय करना है, उसको लॉन्ग टाइम तक यूज़ करना चाहते हो, सॉलिड बिल्ड क्वालिटी वाला लैपटॉप बाय करना चाहते हो, तब उस सिनेरियो में आप इस लैपटॉप को आंख बंद करके बाय कर सकते हो, क्योंकि इस लैपटॉप में आपको फीचर्स की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे Lenovo ThinkBook 15 के बारे में, जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखना, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करो ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। अगर आपके पास सिक्सटी थाउजेंड का बजट है और आपको एक बेस्ट लैपटॉप बाय करना है और आप कंफ्यूज हो रहे हो कि आपको कौन सा लैपटॉप बाय करना चाहिए, तो आप Lenovo के ThinkBook 15 लैपटॉप को कंसिडर कर सकते हो। तो इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि क्यों इस लैपटॉप को बाय करना चाहिए, क्योंकि हम कोई भी लैपटॉप बिना रीजन के बाय नहीं कर सकते हैं। अगर ये लैपटॉप आपके बजट में फिट होता है और आपके फीचर्स के अकॉर्डिंग है, तब उस सिनेरियो में आप इस लैपटॉप को जरूर से कंसिडर कर सकते हो। तो चलिए अब बात कर लेते हैं इस लैपटॉप में आपको क्या-क्या देखने को मिलेगा।
सबसे पहले बात करें इस लैपटॉप के सीपीयू की, तो इसमें आपको इंटेल का core i five double one three five G seven C P U देखने को मिल जाता है और इसमें आपको टू पॉइंट फोर गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक स्पीड देखने को मिलेगी, फोर पॉइंट टू गीगाहर्ट्ज़ की टर्बो क्लॉक स्पीड देखने को मिल जाती है, चार कोर आठ थ्रेड का सीपीयू है और आठ एम बी की लेवल थ्री कैश मेमोरी देखने को मिल जाएगी। तो सीपीयू काफी डिसेंट रहने वाला है, मल्टीटास्किंग कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो, प्रोग्रामिंग और कोडिंग भी कर सकते हो, परफॉर्मेंस काफी डिसेंट रहने वाली है। रैम की बात करें तो इसमें आपको आठ जीबी की डी डी आर फोर बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ की रैम देखने को मिल जाती है और इसको आप फोर्टी जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो। तो रैम अपग्रेड का ऑप्शन इसमें काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। स्टोरेज की बात करें तो इसमें आपको वन टेराबाइट की हार्ड ड्राइव देखने को मिलती है और दो सौ छप्पन जीबी की M dot two S S D देखने को मिल जाती है। तो हमें यहाँ पर हाइब्रिड स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है और जो भी बंदा हाइब्रिड स्टोरेज वाला लैपटॉप बाय करना चाहता है तो उसके लिए ये लैपटॉप काफी अच्छा ऑप्शन रहेगा। तो इस लैपटॉप में स्टोरेज की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी और गाइज आप इनको रिप्लेस करके अपग्रेड भी कर सकते हो। ग्राफिक्स की बात करें तो इसमें आपको Intel Iris Xe integrated graphics का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर आप कैजुअल गेमिंग कर सकते हो, वीडियो एडिटिंग कर सकते हो और ग्राफिक्स वाले टास्क भी रन कर सकते हो। परफॉर्मेंस काफी डिसेंट रहने वाली है। अब display की बात करें तो इसमें आपको 15.6 इंच की फुल एच डी IPS panel की display देखने को मिल जाती है। हमें यहाँ पर 300 नाइट्स और 100% sRGB colour gamut देखने को मिलता है। इस पर आपको एंटी ग्लेयर कोटिंग भी देखने को मिल जाएगी। तो ये display काफी औसम रहने वाली है। इस प्राइस रेंज में आपको 100% sRGB वाली display कोई भी ब्रांड ऑफर नहीं करता है। तो अगर आप कलर करेक्शन का काम करते हो, वीडियो एडिटिंग करते हो या फोटोशॉप वगैरह रन करते हो या ग्राफिक्स वाला काम करते हो, तब उस सिनेरियो में ये display आपके लिए काफी अच्छा ऑप्शन रहेगी। तो display को लेकर आपको कोई भी इश्यू देखने को नहीं मिलेगा। बैटरी की बात करें तो इसमें आपको three cell forty five watt hour की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिल जाती है और लैपटॉप के साथ में 65 वोल्ट का एसी अडेप्टर भी देखने को मिल जाएगा। इस लैपटॉप में आपको रैपिड चार्ज प्रो टेक्नोलॉजी का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। थर्टी मिनट में इस लैपटॉप की बैटरी फिफ्टी परसेंट तक चार्ज होने वाली है। इस लैपटॉप में आपको आराम से चार से पाँच घंटे का बैटरी बैकअप आसानी से देखने को मिल जाएगा। वेबकैम की बात करें तो इसमें आपको एच डी वेबकैम के साथ में थिंक शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको ड्यूल अरे डिजिटल माइक्रोफोन्स के ऑप्शन भी देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर आपको इस लैपटॉप में प्राइवेसी शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जो कि आप लोगों को काफी पसंद आएगा। कीबोर्ड की बात करें तो इसमें आपको फुल साइज बैकलिट कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। इसमें आपको फिंगरप्रिंट रीडर का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आपको डेडिकेटेड पावर बटन में देखने को मिल जाएगा। तो ये वाली दोनों ही चीजें आपको काफी ज्यादा पसंद आएगी। कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें आपको वाईफाई सिक्स और ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आप फाइव जी स्पीड को भी आसानी से यूज कर पाओगे। तो कनेक्टिविटी को लेकर आपको कोई भी डाउट नहीं रखना है। इस लैपटॉप में आपको T P M two point का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि आपके लैपटॉप के डेटा को प्रोटेक्ट रखने वाली है। तो ये वाला फीचर भी आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। ऑडियो क्वालिटी की बात करें तो इसमें आपको दो वाट के ड्यूल स्पीकर देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ में आपको डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट भी देखने को मिल जाएगा। तो ऑडियो क्वालिटी इस लैपटॉप की काफी अच्छी रहने वाली है। इस लैपटॉप की हिंज 180 डिग्री तक रोटेट हो जाती है, तो ये वाला फीचर भी आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। वेट की बात करें तो इसका वेट 1.7 केजी के अराउंड रहने वाला है। तो आप इस लैपटॉप को सिंगल हैंड से भी आसानी से कैरी कर सकते हो। इस लैपटॉप में आपको विंडोज टेन फ्री देखने को मिल जाएगा और एम एस ऑफिस 2019 फ्री देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आप इनको अपग्रेड भी कर पाओगे। अब पोर्ट्स की बात करें तो इस लैपटॉप में आपको राइट साइड में एक four in one card reader देखने को मिल जाएगा, एक U S B three point two generation one type A का पोर्ट देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में आपको R J forty five LAN port देखने को मिल जाता है। वहीं पर लेफ्ट साइड में आपको एक U S B three point two generation two type C का पोर्ट देखने को मिल जाता है और यह मल्टी फंक्शनल पोर्ट रहने वाला है। एक थंडरबोल्ट फोर पॉइंट टू का पोर्ट देखने को मिल जाएगा, एक H D M I one point four B port देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ में U S B three point two generation one type A का पोर्ट देखने को मिल जाता है और एक थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन माइक्रोफोन कॉम्बो जैक देखने को मिल जाएगा। तो इस लैपटॉप में सभी जरूरी पोर्ट्स के ऑप्शन देखने को मिलने वाले हैं।
गाइज आप इस पार्ट को मिस मत करना, यही वो रीजन है जिस वजह से आप इस लैपटॉप को कंसिडर कर सकते हो एंड आप जरूर से अपना लैपटॉप डिसाइड कर पाओगे।
इस लैपटॉप में आपको 100% sRGB की डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी और इसमें आपको 300 नाइट्स का भी सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। तो इस बजट रेंज में आपको ये वाली डिस्प्ले कोई भी ब्रांड ऑफर नहीं करेगा। तो यहाँ पर आप कलर करेक्शन का काम आसानी से कर सकते हो। Multi functional U S B type C port देखने को मिल जाता है, एक थंडरबोल्ट फोर पॉइंट का पोर्ट भी देखने को मिल जाता है, रैपिड चार्ज टेक्नोलॉजी का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, थिंक शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टीपीएम टू पॉइंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सेल्फ हीलिंग बायोस का ऑप्शन भी इस लैपटॉप में देखने को मिलता है, बैकलिट कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, फिंगरप्रिंट रीडर इस लैपटॉप में मिलने वाला है। इस लैपटॉप का टॉप कवर मेटल का रहने वाला है। इसमें आपको वाईफाई सिक्स का भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, रैम अपग्रेड कर सकते हो और स्टोरेज को भी एक्सटेंड कर सकते हो। तो इस लैपटॉप में फीचर्स की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी।
तो देखो फिलहाल इस लैपटॉप की प्राइस सिक्सटी के अंदर है। अगर आपको ये लैपटॉप बाय करना है तो Best Buy लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर जरूर से चेकआउट कर सकते हो। तो देखो इस लैपटॉप में फीचर्स की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। यहाँ पर आपको प्राइवेसी शटर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, फिंगरप्रिंट रीडर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, बैकलिट कीबोर्ड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, टीपीएम 2.0 का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, विंडोज 11 आप इसमें इंस्टॉल कर पाओगे और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो हमें यहाँ पर मेटल की देखने को मिल जाती है। इस लैपटॉप की रैम को आप फोर्टी जीबी तक अपग्रेड कर सकते हो, हाइब्रिड स्टोरेज का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, रैपिड चार्ज टेक्नोलॉजी का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो इस लैपटॉप में हमें फीचर्स की कोई भी कमी देखने को नहीं मिलेगी। अगर आपका बजट सिक्सटी थाउजेंड तक है और आपको एक बेस्ट लैपटॉप बाय करना है कोडिंग के लिए, प्रोग्रामिंग के लिए या वीडियो एडिटिंग के लिए या ग्राफिक्स डिजाइनिंग के लिए, तब उस सिनेरियो में आप इस लैपटॉप को कंसिडर कर सकते हो। इस लैपटॉप में आपको 100% sRGB की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, तो आप इस लैपटॉप पे कलर करेक्शन का भी काम कर सकते हो। तो देखो सिक्सटी थाउजेंड के बजट में ये वाली कॉन्फ़िगरेशन कोई भी ब्रांड आपको ऑफर नहीं करेगा। अगर आपको ये लैपटॉप बाय करना है तो Best Buy लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप जाकर जरूर से चेकआउट करना। और आपने ये वीडियो यहाँ तक वॉच किया है तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें। साथ ही में लैपटॉप्स को लेकर आपको कोई भी डाउट है तो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करो, वहाँ पे मैसेज करो, मैं आपको जरूर से रिप्लाई करूँगा। तो मिलते हैं आपको एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों।